नमस्कार, आप देख रहे हैं divyahimachaltv. मैं वंशिता शर्मा हिमाचल साहित्य रविवार के आज के एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत करती हूं। आज के कार्यक्रम में पेश की जाएंगी कुछ सुंदर गजलें और कविताएं जो divyahimachaltv के रोजाना प्रसारित होने वाले कार्यक्रम हम पहाड़ी में इससे पहले पेश की जा चुकी हैं। आपको ये गजलें, ये कविताएं निश्चित रूप से खूब पसंद आएंगी। कार्यक्रम की अंतिम पेशकश के रूप में एक रचनाकार की कृति खुद उनकी ही आवाज में प्रस्तुत की जाएगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का साहित्यिक सफर।
कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं इस कविता के साथ कि नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रह के निज नाम करो, या जन्म हुआ किस अर्थ अहो समझो, जिसमें या व्यर्थ ना हो कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो ना निराश करो मन को। संभलो कि सुयोग ना जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला, समझो जग को ना निरा सपना, पथ अपना प्रशस्त करो, अखिलेश्वर है अविलंबन को, नर हो ना निराश करो मन को।
आलम खुर्शीद साहब की एक गज़ल है, मैं दर्शकों के लिए लाया हूँ।
क्या
छोटी सी गज़ल है लेकिन प्यारी बहुत है।
जी इरशाद।
याद करते हो मुझे सूरज निकल जाने के बाद, याद करते हो मुझे सूरज निकल जाने के बाद, एक सितारे ने ये पूछा, एक सितारे ने ये पूछा रात ढल जाने के बाद।
क्या बात,
मैं ज़मीं पर हूँ, मैं ज़मीं पर हूँ तो फिर क्यों देखता हूँ आसमां, मैं ज़मीं पर हूँ तो फिर क्यों देखता हूँ आसमां, ये ख्याल आया मुझे अक्सर फिसल जाने के बाद।
तो फिर क्यों देखता है जी, क्या बात,
दोस्तों के साथ चलने में भी खतरे हैं हजार, दोस्तों के साथ चलने में भी खतरे हैं हजार, भूल जाता हूँ हमेशा मैं संभल जाने के बाद।
क्या बात,
अब जरा सा फासला रखकर जलाता हूँ चराग, अब जरा सा फासला रखकर जलाता हूँ चराग, तजर्बा ये हाथ आया हाथ जल जाने के बाद, तजर्बा ये हाथ आया हाथ जल जाने के बाद।
जलाता हूँ चला, क्या बात,
वहशत दिल को है सहरा से बड़ी निस्बत अजीब, वहशत से दिल को है सहरा से बड़ी निस्बत अजीब, कोई घर लौटा नहीं घर से निकल जाने के बाद, कोई घर लौटा नहीं घर से निकल जाने के बाद।
क्या बात, घर से निकल। छिप छिप अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ लुटाने वालों, कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है। सपना क्या है? नयन सेज पर सोया हुआ आंख का पानी, और टूटना है उसको ज्यों जागे कच्ची नींद जवानी। गीली उम्र बनाने वालों, डूबे बिना नहाने वालों, कुछ पानी के बह जाने से सावन नहीं मरा करता है। माला बिखर गई है तो क्या है, खुद ही हल हो गई समस्या। आंसू गर नीलाम हुए तो समझो पूरी हुई तपस्या। रूठे दिवस मनाने वालों, फटी कमीज सिलाने वालों, कुछ दीपक के बुझ जाने से आंगन नहीं मरा करता है। लाखों बार गगरिया फूटी, शिकन न आई पर पनघट पर। लाखों बार किश्तियां डूबी, चहल पहल वही है घाट पर। तम की उम्र बढ़ाने वालों, लौ की उम्र घटाने वालों, लाख करे पतझड़ कोशिश पर उपवन नहीं मरा करता है।
अमिता परशुराम मीता, ये दिल्ली की लेखिका हैं। अमिता परशुराम मीता, इन्होंने उर्दू में लिखती हैं, बहुत बढ़िया शायरा। शिद्दत शौक से अफसाने तो हो जाते हैं, शिद्दत शौक से अफसाने तो हो जाते हैं, फिर न जाने वही आशिक कहाँ खो जाते हैं।
क्या बात है,
शिद्दत शौक से अफसाने तो हो जाते हैं, फिर न जाने वही आशिक कहाँ खो जाते हैं।
फिर ना जाने वही आशिक
मुझसे इरशाद ये होता है कि समझूं उनको, मुझसे इरशाद ये होता है कि समझूं उनको, और फिर भीड़ में दुनिया की वो खो जाते हैं।
क्या बात है,
दर्द जब जब्त की हद से गुजर जाता है, दर्द जब जब्त की हद से गुजर जाता है, ख्वाब तन्हाई के आगोश में सो जाते हैं।
क्या बात है,
बस यूं ही कहते हैं वो मेरे हैं मेरे होंगे, बस यूं ही कहते हैं वो मेरे हैं मेरे होंगे, और एक पल में किसी और के हो जाते हैं। हम तो पाबंदे वफा पहले भी थे, हम तो पाबंदे वफा पहले भी थे, आज भी हैं, आप ही फासले ले आए तो लोग जाते हैं।
क्या बात है,
कोई तदबीर न तकरीर से लेना देना, कोई तदबीर न तकदीर से लेना देना, बस यूं ही फैसले जो होने हैं हो जाते हैं।
क्या बात,
कुछ तो एहसास मोहब्बत से हुई नम आँखें, कुछ तो एहसास मोहब्बत से हुई नम आँखें, कुछ तेरी याद के बादल भी भिगो जाते हैं, कुछ तेरी याद के बादल भी भिगो जाते हैं।
क्या बात,
अहमद फराज साहब, अहमद फराज एक ऐसा नाम जिसको भी गज़ल का शौक़ है या गज़ल का मतलब पता है, वो अहमद फराज साहब का नाम बहुत एहतराम से लेता है।
क्या बात जी, क्या बात
इनके लिखने का स्टाइल ऐसा है ना, बड़ा सख्त लिखते हैं ना बड़ा। इनका इंतकाल हो चुका है, पाकिस्तान के शायर हैं, इस्लामाबाद में रहते थे।
जी,
अहमद फराज साहब की एक गज़ल हम लेके आए हैं। रोग ऐसे भी गमे यार से लग जाते हैं, रोग ऐसे भी गमे यार से लग जाते हैं, दर से उठते हैं तो दीवार से लग जाते हैं, दर से उठते हैं तो दीवार से लग जाते हैं।
क्या बात है।
आगे कहते हैं इश्क आगाज में हल्की सी खलिश रखता है, इश्क आगाज में हल्की सी खलिश रखता है, बाद में सैकड़ों आजार लग जाते हैं।
आगाज में हल्की सी खलिश रख, क्या बात,
पहले पहले हवस एक आध दुकान खोलती है, पहले पहले हवस एक आध दुकान खोलती है, फिर तो बाजार के बाजार लग जाते हैं।
क्या बात,
बेबसी भी कभी कुर्बत का सबब बनती है, बेबसी भी कभी कुर्बत का सबब बनती है, रो ना पाए तो गले यार से लग जाते हैं।
गुर्बत का सबब बनती है,
क्या बात है,
कतरने गम की जो गलियों में उड़ी फिरती हैं, कतरने कतरने गम की जो गलियों में उड़ी उड़ी फिरती हैं, घर में ले आओ तो अंबार से लग जाते हैं। और दाग दामन के हों दिल के हों के चेहरे के फराज, दाग दामन के हों दिल के हों के चेहरे के फराज, कुछ निशा उम्र की रफ्तार से लग जाते हैं।
क्या बात, दामन के हों दिल के हों, क्या बात, क्या बात, इरशाद
निर्मल असो साहब है ना जी, धर्मशाला के मतलब बड़े सीनियर हमारे रचनाकार हैं।
जी,
उनकी एक कविता है, कविता लिखी उन्होंने एक बहुत हमारे आग्रह पे। उसका शीर्षक अगर हम कहें तो वो है मिट्टी टूटती है।
क्या बात,
मिट्टी से सने मेरे हाथ मैं मिट्टी का पुतला, मिट्टी से सने मेरे हाथ में मिट्टी का पुतला, कितनी बार पका कितनी बार टूटा, अब इसी गंध में रचाने लगा जमीन की महत्वाकांक्षा, जमीन की तपिश, जमीन का संघर्ष, कितना पसीना बहाती है मिट्टी, सदियों से सोखती है फिर नहाती है मिट्टी, बादलों से इश्क की मारी, भटके बादल से आंख मिलाती है, हर बार मारी जाती है।
क्या बात, क्या बात, क्या बात,
कभी नीली आंखों से आकाश देखती, कभी अंधी अपनी ही दरार में कराहती, टटोलती खुद में जब सारा जग छीनता है, रौंदता है और टुकड़े टुकड़े बंट जाती है जिंदगी भी।
क्या बात,
इस तरह मानो हम अधपके घड़े पर खड़े, इस तरह मानो हम अधपके घड़े पर खड़े, या मिट्टी के टीले मिट्टी जैसे बुत, बुत तराशी कितनी बदनसीब अपने हाथों में, बुत तराशी कितनी बदनसीब अपने हाथों में, हर कल्पना के बावजूद टूटते वजूद, जिस तरह मिट्टी टूटती है अपने ही हर आकार में।
क्या बात, कितनी बदनसीब अपने हाथों में कि नहीं ये मेरे देश की आंखें नहीं हैं, पुते गालों के ऊपर नकली भौं के नीचे छाया प्यार के छलावे बिछाती, मुकुर से उठाई हुई मुस्कान मुस्कुराती ये आंखें नहीं, ये मेरे देश की आंखें नहीं हैं। तनाव से झुर्रियां पड़ी कोरों की दरार से, शरारे छोड़ती घृणा से सिकुड़ी पुतलियां नहीं, ये मेरे देश की आंखें नहीं हैं। बन डालियों के बीच से चौंकी अनपहचानी कभी झांकती हैं बे आंखें, मेरे देश की आंखें। खेतों के पार मेड़ की लीक धारे क्षिति रेखा को खोजती सूनी कभी ताकती हैं बे आंखें। उसने झुकी कमर सीधी की, माथे से पसीना पोछा, डलिया हाथ से छोड़ी और उड़ी धूल के बादल के बीच में से झलमलाते जाड़ों की अमावस में से मैले चांद चेहरे सकुचाते में टंकी थकी पलकें उठाई और कितने काल सागरों के पार तैर आई मेरे देश की आंखें। हीरानंद सच्चिदानंद वात्स्यायन अज्ञेय की ये कविता हम अपने दर्शकों को लेकर आए हैं जीवन जी।
और अब कार्यक्रम में सुनिए सोलन से डॉक्टर राजन तंवर की रचना, स्वयं उनकी ही आवाज में।
कविता का शीर्षक है नीड़ का निर्माण ममत्व का प्रमाण।
शरीर हुआ भारी तुम्हारा, उड़ना हुआ दुष्कर। शरीर हुआ भारी तुम्हारा, उड़ना हुआ दुष्कर, ऐसे में संग्रहित कर नीड़ निर्माण किया तुमने, उन आने वालों को शरण स्थली बना डाली। शरीर हुआ भारी तुम्हारा, उड़ना हुआ दुष्कर, ऐसे में संग्रहित कर नीड़ निर्माण किया तुमने, उन आने वालों को शरण स्थली बना डाली। स्वयं तुम उड़ती रही, स्वयं तुम उड़ती रही, इधर उधर विचरती रही। स्वयं तुम उड़ती रही, इधर उधर विचरती रही, किंतु ममत्व का एहसास करवा डाला उनको, जिन्होंने प्रसवोपरांत ही तज डाली थी संतानें अपनी आश्रम, अस्पताल और मंदिर के द्वार पर। किंतु ममत्व का एहसास करवा डाला उनको भी, जिन्होंने प्रसवोपरांत ही तज डाली थी संतानें अपनी आश्रम, अस्पताल और मंदिर के द्वार पर। ममत्व की तुम में पराकाष्ठा है, ममत्व की तुम में पराकाष्ठा है, वासना की ही उनमें केवल लौ जली थी। ममत्व की तुम में पराकाष्ठा है, वासना की ही उनमें केवल लौ जली थी। बेनाम करके छोड़ आए थे जो अपने हृदय अंग को, बेनाम करके छोड़ आए थे जो अपने हृदय अंग को, लड़ने जीवन जंग को। बेनाम करके छोड़ आए थे जो अपने हृदय अंग को, लड़ने जीवन जंग को। मानव जाति है सर्वोपरि, मानव जाति है सर्वोपरि, किंतु कभी कभी करनी ये करती है आह भरी। मानव जाति है सर्वोपरि, किंतु कभी कभी करनी ये करती है आह भरी, जिसे देख सवालों की लगती झड़ी। मानव जाति है सर्वोपरि, किंतु कभी कभी करनी ये करती है आह भरी, जिसे देख सवालों की लगती झड़ी। आत्मग्लानि जब प्रस्फुटित होती, आत्मग्लानि जब प्रस्फुटित होती, शिकार होती तब अपनी नजर का ही। आत्मग्लानि जब प्रस्फुटित होती, शिकार होती तब अपनी नजर का ही, स्वयं को भी मुंह ना दिखा पाती, स्वयं को भी मुंह ना दिखा पाती। चिड़ियों के नीड़ निर्माण ने, चिड़ियों के नीड़ निर्माण ने असंख्यों को सबक सिखाए हैं। चिड़ियों के नीड़ निर्माण ने असंख्यों को सबक सिखाए हैं, किंतु इन पढ़े लिखे ज्ञानियों ने, किंतु इन पढ़े लिखे ज्ञानियों ने आश्रम, अस्पताल और मंदिर के द्वार खटकाए हैं। चिड़ियों के नीड़ निर्माण ने असंख्यों को सबक सिखाए हैं, किंतु इन पढ़े लिखे ज्ञानियों ने आश्रम, अस्पताल और मंदिर के द्वार खटखटाए हैं। धन्यवाद।
अब आपके लिए एक विशेष संदेश। अगर आप भी अपनी रचनाओं के माध्यम से लोगों तक कोई संदेश पहुंचाना चाहते हैं तो हमें भेजिए अपनी रचनाएं। चयनित होने पर आपकी कृति पहले हम पहाड़ी और फिर इसी कार्यक्रम हिमाचल साहित्य रविवार में प्रसारित की जाएगी। ध्यान रखें कि आप अपना वीडियो फोन को लैंडस्केप मोड यानी कि इस तरह बनाकर भेजें। आप अपना वीडियो हमें स्क्रीन पर दर्शाए जा रहे नंबर पर भेज सकते हैं।
अब हमें दीजिए इजाज़त। इसी तरह प्यार देते रहिए हमारे इस कार्यक्रम को। अगले हफ्ते इसी दिन इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए divyahimachaltv. नमस्कार। दिव्य हिमाचल समाचार पत्र में आज हमेशा की तरह साहित्य के लिए एक पूरा पृष्ठ प्रकाशित किया गया है। प्रतिबिंब के नाम से यह प्रस्तुति पृष्ठ नंबर 10 पर उपलब्ध है। इसे पढ़ना ना भूलें और अगर आप भी लिखते हैं तो हमें अपने लेख जरूर भेजें।